जय जिनेंद्र। आयम्बिल में भी हेल्दी एंड टेस्टी sukhi bhel घर में भी बना सकते हैं। आयम्बिल की आगे की रेसिपी देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए आयम्बिल की sukhi bhel बनाते हैं। sukhi bhel बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिए हैं जो मैंने बहुत ही छोटा कप का नाप रखा है, उसी के नाप से मैंने आधा कप यानी कि दो से तीन टेबलस्पून मोठ ली है और उसके साथ में मैंने यहाँ पर मूंग भी आधा कप लिया है और आधा कप चना दाल ली है। मैंने इन तीनों को लिया है क्योंकि इसे एक साथ हम कुक कर सकते हैं और इसे कुक करने के लिए सोडा की भी ज़रूरत नहीं रहती है, इसीलिए यहाँ पर मैंने इन तीनों को मिक्स किया है। उसे चार से पाँच घंटे तक भिगोने का है और पाँच घंटे के बाद अब आप देख सकते हो कि अच्छी तरह से भीग गया है। तो जो भी ऊपर का एक्स्ट्रा पानी है उसे निकाल देना है। ये जो जितना हमारा kathol है उसकी सतह तक ही हमें उसका पानी रखना है, उससे ज़्यादा नहीं रखना है। और आधा चम्मच नमक डालना है। नमक डालने के बाद इसे सिर्फ दो सीटी बजने तक ही कुक करना है, ज़्यादा देर तक कुक ना करें क्योंकि हमें पूरा कुक नहीं करना है, जस्ट दो सीटी बजने तक ही कुक करना है। अब दो सीटी बज गई है तो एक बार खोल कर चेक कर लेते हैं और आप देख सकते हो कि पानी अब इतना बचा ही नहीं है इसके अंदर और ये भी अच्छी तरह से कुक हो गया है। ये mix kathol बहुत ही जल्दी कुक हो जाता है, दो सीटी में भी अच्छी तरह से कुक हो जाता है। एक बार दाना इस तरह से प्रेस करके देखिए, ये अच्छी तरह से कुक हो गया है। तो चलिए अब इसे रोस्ट कर लेते हैं। जब भी आप भेल के लिए या इसी तरह से आप किसी भी चीज़ के लिए अगर आप इन सबको रोस्ट करें तो एक बात का ध्यान रखें कि भिगो कर रोस्ट नहीं करना है, भिगोने के बाद कुक भी करना है और कुक करने के बाद ही इसे रोस्ट करना है। और हमें तब तक रोस्ट करना है जब तक कि इसका मॉइस्चर जो है वो पूरी तरह से निकल ना जाए। और इसे मीडियम आंच के ऊपर ही रोस्ट करते रहे और कंटिन्यूसली चलाते रहे, नहीं तो ये एक साइड से जलने लगेगा। तो आप इसी तरह से चलाते चलाते इसे रोस्ट करें और ये क्रिस्पी हो जाए, मॉइस्चर इसका बिल्कुल ही निकल जाए, तब तक इसे रोस्ट करें। अब ये क्रिस्पी हो गया है तो गैस को अब बंद कर देंगे और इसे अभी इसके अंदर ही रहने देंगे ठंडा होने के लिए। और जो हमारा और भी अभी बचा हुआ है mix kathol, उसको अभी हम साइड में रख देंगे और उसका हम कटलेस बनाएँगे। और अब ये ठंडा हो गया है तो ठंडा होने के बाद इसकी आवाज़ सुनिए, बिल्कुल इस, इस तरह की आवाज़ आनी चाहिए, तब तक इसे रोस्ट करना है। और अब इसे एक बाउल के अंदर निकाल लेंगे।
तो अब भेल बनाने के लिए क्रिस्पी कटहल तो बनकर तैयार है तो चलिए अब भेल है तो सेव भी तो चाहिए। तो मैं यहाँ पर Roasted sev बना रही हूँ। Roasted sev बनाना बहुत ही आसान है और ये बहुत ही अच्छी तरह से अगर क्रिस्पी बनी है तो आप इसे एक वीक तक स्टोर कर सकते हो, पर अगर ज़रा सी भी कच्ची रह गई है तो आप एक वीक तक स्टोर नहीं कर पाएंगे। इसका वीडियो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है और पेन अभी भी गर्म है तो उसके अंदर हम आ, ममरा यानी कि मुरमुरा है उसे भी थोड़ा सा रोस्ट कर लेते हैं। तो अगर आप घर में ही आयम्बिल करते हैं तो आप मुरमुरा और सेव बनाकर स्टोर कर सकते हो और जब भी आप कोई भी कठोल बनाओ तो उसमें से आप इस तरह से कठोल भी रोस्ट करके भेल बनाकर उसको यूज़ कर सकते हो। तो चलिए अब मुरमुरा भी रोस्ट हो गया है तो उसको एक बाउल के अंदर निकाल लेते हैं। और अब भेल के अंदर डालने के लिए मैं मसाला बना रही हूँ। थोड़ा सा इस तरह से आप मुरमुरा ले लीजिए और उसके अंदर ही मैं डाल रही हूँ यहाँ पर रॉक सॉल्ट यानी कि सेंधा नमक, सूंठ पाउडर और मरी पाउडर। और बहुत बहुत ही कम हमें हींग लेनी है इसके अंदर। एक पिंच से भी कम हींग लेना है और इसका पाउडर बना लेना है। तो अब ये पाउडर भी बनकर तैयार है। तो जो भेल के लिए चाहिए वो सारी सामग्री तैयार है। तो एक्स्ट्रा सेव है उसको इस तरह से एयर टाइट डिब्बे के अंदर निकाल दे और मुरमुरे के अंदर जितनी चाहिए उस उतनी सेव को आप इस तरह से क्रम्बल करके उसके अंदर डाल दें। आयम्बिल की होली के दिनों में आप इस तरह से सेव और मुरमुरा को मिक्स करके एक डिब्बे के अंदर स्टोर करके रख सकते हो। और जब भी आपका भेल बनाने का मन करे तो उसी सेव और मुरमुरे के अंदर इस तरह से Roasted kathol डाल दीजिए और जो मसाला बनाया है भेल के लिए उसे भी डाल दीजिए। यहाँ पर करीब करीब मैं डेढ़ चम्मच के जितना मसाला इसके अंदर डाल रही हूँ और बस अब इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। तो ये बहुत ही सिंपल, इजी, हेल्दी, टेस्टी sukhi bhel अब सर्व करने के लिए तैयार हैं। आयम्बिल की ऐसी ही सिंपल और इजी रेसिपी के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन के बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि आपको जैन रेसिपी, आयम्बिल की रेसिपी की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हमने जो mixkathol बनाया है उसी में से मैंने यहाँ पर sukhi bhel बनाई है और जो बचा हुआ है उसमें से मैं बनाने वाली हूँ Jain cutlet. Simple, easy, crispy, tasty Jain cutlet next recipe है। आपको ये रेसिपी कैसी लगी ये मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए और आगे की रेसिपी देखने के लिए मेरी चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय जिनेंद्र।